सबसे पहला जो पार्ट आता है, जो मेन पार्ट आता है हमारा, वो आता है compressor. Compressor जो गाड़ी में लगा रहता है आपकी, ये एयर compressor की तरह ही होता है। और इसमें मैं बता दूं, इसका बेसिक काम यही है कि जितनी भी आपकी फेरॉन गैस है इसके अंदर में, आपके एसी सिस्टम में जो भी आर एक सौ चौंतीस है या फिर कोई सी भी गैस है, उस गैस को कंप्रेस करना, मतलब उसको दबाना, क्योंकि उस गैस की आर एक सौ चौंतीस ए गैस जो होती है उसकी प्रॉपर्टी ही यही होती है कि जब भी वो अंडर प्रेशर होती है, प्रेशर जिस टाइम पे उस गैस में बनता है और प्रेशर क्रिएट होने के बाद में जब वो छूटती है किसी चीज़ से तो वो बहुत ठंडी हो जाती है। ये सबसे बड़ी प्रॉपर्टी है उस चीज़ की। मतलब बहुत कम स्पेस में से होके अगर प्रेशर के कारण वो निकलेगी तो वो बहुत ठंडी हो जाती है। ये आर एक सौ चौंतीस ए गैस की, मतलब फेरॉन गैस की प्रॉपर्टी है। तो उस प्रॉपर्टी को करने के लिए, मतलब बनाने के लिए ये compressor का यूज़ किया जाता है। इसमें दो लाइंस आप देखेंगे, दो होल देखेंगे यहाँ पे, एक होल ये है और एक ये होल ये है। इस तरह से कुछ आपकी गाड़ी में लगा रहता है। और ये पुली जो है, ये पुली हमेशा आपके इंजन से घूमती रहती है। मतलब जैसे ही आपका इंजन स्टार्ट होगा ये पुली तो हमेशा घूमती रहेगी, पर जैसे ही आप अपना एसी का बटन दबाएंगे और ब्लोअर कर देंगे ऑन, तो होता क्या है, ये वायर देख रहे हैं आप, ये है 12 वोल्ट की, मतलब जो बैटरी की वोल्टेज है वो यहाँ पे प्रोवाइड होगी। और जो ग्राउंड लेता है, जो नेगेटिव लेता है आपका compressor, वो लेता है आपके चेसिस में से, इंजन में से। इंजन के साथ में भी ग्राउंड लगा रहता है, याद रखिएगा। वहां से नेगेटिव कनेक्शन लेता है क्योंकि इसके बोल्ट्स वगैरह उसी के साथ में टाइट रहते हैं। वहां से नेगेटिव आएगा और यहां से पॉजिटिव आएगा। उसके बाद होगा ये, ये पुली तो ऑलरेडी घूम ही रही है। जब आपको जिस टाइम पे यहाँ पे 12 वोल्ट मिलेंगे, 12 वोल्ट मिलने के बाद में इसमें अंदर में इलेक्ट्रोमैग्नेट होता है। इस पुली को अगर मैं निकालूंगा, आपको compressor भी खोल के दिखाऊंगा इसके अंदर क्या-क्या चीजें होती है, क्या-क्या नहीं होती हैं। तो होगा ये उस टाइम पे जो क्लच लग रखा है, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये एक्चुअल में क्लच है। अभी देखो मैं घुमा रहा हूं तो ये क्लच अलग से घूम रहा है, ये पुली अलग से घूम रही है। तो ये क्लच जो है, मतलब इलेक्ट्रोमैग्नेट जो है, वो इस पुली के साथ में चिपक जाएगा। अब जब ये चिपक जाएगा तो ये पुली तो घूम ही रही है, तो ये भी साथ में घूमना स्टार्ट कर देगा और आपका compressor जो है वो वर्क करना शुरू कर देगा। मतलब सबसे पहला जो काम होता है वो ये होता है कि 12 वोल्टेज यहाँ पे प्रोवाइड होंगे, आपका क्लच जो है वो एंगेज हो जाएगा, ये भी आपका पुली के साथ में घूमना शुरू कर देगा, राइट। अभी तो देखो पुली सिंपली अब अलग से घूम रही है, अब जब क्लच भी इसमें चिपक जाएगा तो ये साथ में अंदर जो शाफ्ट लग रखी है उस शाफ्ट को भी ये घुमाना शुरू कर देगा। तो बेसिक जॉब जो है यहां से जो है एयर कंप्रेस होना हमारी शुरू हो चुकी है। जो भी एयर बोलूं मतलब या फिर उसको फेरॉन गैस बोलूं, फेरॉन गैस जो है यहाँ पे कंप्रेस होना शुरू हो गई। अब इसमें दो लाइनें हैं, यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे दो लाइनें हैं इसमें, मतलब दो होल बन रखे हैं। तो एक जो होल है हमारा, मतलब इनलेट बोल लो, आउटलेट बोल लो, या फिर कुछ लोग सक्शन लाइन बोलते हैं, कुछ लोग डिस्चार्ज लाइन बोलते हैं, दोनों बोलना सही है, कोई दिक्कत नहीं है। सक्शन मीन्स सक करना, उसको खींचना, डिस्चार्ज मीन्स मतलब उसको बाहर फेंक देना। तो जो सक्शन पोर्ट है आपका, मतलब यहां से सक्शन पोर्ट है, ये सक्शन पोर्ट जो है यहां से आपकी फेरॉन गैस खींचेगा और डिस्चार्ज पोर्ट में से, मतलब यहां में से आपका जो है वो condenser में फेंक देगा। अब condenser क्या होता है, इसको बोलते हैं condenser.
ये आपका condenser हो गया इस तरह से या इस तरह से किसी भी तरह से आप देख लेंगे, इसमें ऊपर में कोई प्लास्टिक का पार्ट नहीं लगा रहता है, इसकी पहचान यही होती है। रेडिएटर में और condenser में कभी आप कंफ्यूज मत होइएगा कि कौन सा रेडिएटर है कौन सा condenser है। और लगभग 99% गाड़ियों में जो condenser होता है वो रेडिएटर के जस्ट आगे लगा रहता है, मतलब ये condenser की ग्रिल होगी आपकी और इसके पीछे में यहाँ पे जस्ट रेडिएटर लगा रहेगा। अब इस condenser की पहचान एक ये और होती है कि इसमें आपके जो इस तरह के होल मिलेंगे, आपको कोई प्लास्टिक का या प्लास्टिक का पार्ट पार्ट कुछ नहीं मिलेगा, नीचे में कोई भी आपको जो है वो टैंक्स नहीं मिलेंगे। रेडिएटर में ऊपर में अपर टैंक होता है, लोअर टैंक होता है प्लास्टिक का, जहां पे आपका कूलेंट स्टोर होता है। condenser में ऐसा कुछ नहीं होता। अब condenser को भी खैर तीन चार हिस्सों में बांटा जाता है, लगभग चार हिस्सों में बांटा जाता है। condenser में आप देखेंगे जिस टाइम पे यहां से, मतलब ये जो आपका कंप्रेस एयर आ रही है यहां से, राइट, इस तरह से दिखाऊं तो ज्यादा बेटर रहेगा। यहां से आपकी जो कंप्रेस्ड फेरॉन गैस है वो यहां से घुसना शुरू कर देगी और घुसने के बाद में ये जो लाइंस हैं, ये जो आप लाइन देख रहे हैं ना, सेंटर में तो फिन लग रखे हैं, जो इस तरह से लग रखे हैं वो फिन है, जो इस तरह से लग रखी हैं वो लाइनें हैं आपकी। ये जो लाइनें हैं इनमें आपका एंड मतलब जो आपका फेरॉन गैस है, जो रेफ्रिजरेंट है, वो इन लाइनों में से होके गुजरता है। अब गुजरेगा जिस टाइम पे, working मैं आपको समझाता हूं, पहले आप पार्ट्स की जानकारी ले लीजिए। तो इन लाइनों में से घुसने के बाद में ये जो बीच में फिन्स लग रखे हैं, फिन्स में से खाली हवा जाती है। ये जो फिन्स लग रखे हैं ना, ये वाले जो फिन्स हैं जो ऊपर से लेके नीचे तक हैं, इनमें खाली हवा पास होती है, इनमें रेफ्रिजरेंट फ्लो नहीं करता। ये जो है अंदर की जो सेंटर लाइनें हैं, जो सेंटर में जो मतलब पैरेलल पैरेलल ऐसे लाइनें बनी हैं, इन लाइन्स में से होके जो है आपका रेफ्रिजरेंट फ्लो करेगा, इस साइड से घुसेगा और इस साइड से निकल लेगा बाहर की तरफ में। अब यहाँ पे कुछ जो condenser होते हैं उनमें यहाँ पे भी एक ट्यूब लगी रहती है बगल में, जैसे ये है, इस इसी तरह की एक ट्यूब जैसी लगी रहेगी, उसको बोलते हैं हम रिसीवर ड्रायर, और कुछ लोग आरडी बोतल भी बोल देते हैं। इस तरह की बोतल होती है कुछ गाड़ियों में, कुछ गाड़ियों में जो होता है condenser के साइड में यहाँ पे एक ट्यूब जैसी लगी रहती है। इस बोतल का बहुत मेजर रोल होता है। ये बोतल जो है एक फिल्टर का काम करती है। सबसे पहले तो याद रखिए, just act like a filter, सबसे मेजर रोल जो इसका है। मान लो कोई भी डेबरीज आपके सिस्टम में है, कोई भी धूल मिट्टी आपके सिस्टम में है, उसको ये स्टोर करके रख लेगी। इसके अंदर में फिल्टर लगा रहता है एक, और सिलिका जेल होता है, राइट। और उसका दूसरा मेजर काम ये होता है इस आरडी बोतल का कि आपके सिस्टम में जो भी ह्यूमिडिटी है, मतलब जो भी मॉइस्चर है, उस मॉइस्चर को ये स्टोर करके रख लेता है, उस मॉइस्चर को आपके सिस्टम में नहीं जाने देता। दूसरी चीज हो गई। तीसरा जो सबसे मेजर रोल है इसका, वो सबसे मेजर रोल ये है कि यहां से लिक्विड ही पास होना चाहिए। ये पूरी कोशिश करता है जो रिसीवर ड्रायर आपका होता है, चाहे यहां लगा हो अलग से या फिर आपके condenser के साथ में ही जुड़ा हो, इस रिसीवर ड्रायर का सबसे मेजर काम जो होता है, सबसे जरूरी काम वो ये होता है कि यहां से लिक्विड ही पास होना चाहिए, यहां से गैस पास नहीं होनी चाहिए। अच्छा, ऐसा होता क्यों है ये जानना बहुत जरूरी है। इसके ऊपर मैं इसको काट के अलग से आपको मैं वीडियो दिखाऊंगा कि इसमें ऐसी क्या चीज है कि यहाँ से सिर्फ जो है वो लिक्विड पास होता है, गैस पास नहीं होती। मैं आपको पूरा working समझाता हूं अभी कि गैस कहाँ पे होती है, लिक्विड कहाँ पे होती है, मतलब गैस से लिक्विड कैसे बनता है और लिक्विड से फिर गैस कैसे बनती है, उसका साइकिल कैसे कंप्लीट होता है, आपको मैं बताता हूं। पर पहले आपको ये जान लेना है कि कौन से कौन से पार्ट को क्या क्या बोलते हैं। तो ये आपका रिसीवर ड्रायर है, आरडी बोतल बोल देते हैं, कुछ लोग एसी का मतलब फिल्टर भी बोल देते हैं कि आपका compressor का फिल्टर है। तो ये जब भी आप याद रखिएगा, कभी भी अगर आपकी गाड़ी में अगर आप compressor चेंज करवा रहे हैं तो compressor चेंज करवाने के टाइम पे आपको आपका रिसीवर ड्रायर 110% चेंज करवाना है, इसके साथ में कोताही नहीं बरतनी है। ये आपको उस वीडियो में समझ आएगा जिसमें इसको मैं काट के आपको दिखाऊंगा और काटने के बाद में अंदर दिखाऊंगा कि इसमें ऐसा क्या होता है कि ये खाली लिक्विड को ही पास होने देता है और गैस को पास नहीं होने देता। अब इसके बाद में जब यहां से गुजर गया, आपका लिक्विड निकल चुका, लिक्विड निकलने के बाद में एक पार्ट आता है एक्सपेंशन वाल्व, और ये आपकी एक्चुअल कूलिंग जो है उसको मतलब डिसाइड करता है कि गाड़ी में कूलिंग होगी कि नहीं होगी। अब इस तरह से आप देखेंगे, जैसे ये छोटा होल है, ये बड़ा होल है, आपका जो एक्सपेंशन वाल्व है ये एक्सपेंशन वाल्व है, पीछे में ये कूलिंग कॉइल है। कुछ गाड़ियों में एक्सपेंशन वाल्व अलग से आता है, कुछ गाड़ियों में कूलिंग कॉइल के साथ में लगा रहता है। तो ये है आपका एक्सपेंशन वाल्व। इसमें आप देखेंगे कि दो छेद हैं, एक छोटा सा है, बहुत छोटा सा छेद है और एक बहुत बड़ा सा छेद है। तो यहां से आपका एक्चुअल में जो रेफ्रिजरेंट होता है, जो लिक्विड रेफ्रिजरेंट है, वो यहां से गुजरेगा और इस तरफ से निकलता है, इस साइड से एंटर करेगा और इस साइड से बाहर निकलेगा। और एक साइड जो छोटा होल है, ये छोटा होल इसीलिए बनाया गया होता है ताकि आपका जो लिक्विड रेफ्रिजरेंट है, एक तो प्रेशर में है, यहां से compressor आपका कंप्रेस कर ही रहा है, कर ही रहा है, करने के बाद में वो प्रेशर तो बन ही गया है। एक तो जो आपका लिक्विड है मतलब गैस है, बहुत जो बहुत जबरदस्त प्रेशर में है, और प्रेशर में होने के बाद में उसको बहुत छोटे से छेद के अंदर से गुजरना पड़ रहा है। वो छोटे से छेद के अंदर से जब गुजरती है तो मिस्ट फॉर्म होता है, मतलब बहुत एकदम प्रेशर से। आपने कभी ध्यान दिया होगा, कभी भी आपकी जो कुछ स्प्रे पेंट की बोतल वगैरह होती है, या फिर मान लो कि आप उनका यूज़ करते हैं, थ्रोटल बॉडी क्लीनर का यूज़ करते हैं, जब जिस टाइम पे हम स्प्रे करते हैं ना, वो बोतल ठंडी हो जाती है। तो उसी प्रिंसिपल पे ये आपका एक्सपेंशन वाल्व काम करता है। जब भी आपका कोई हाई प्रेशर साइड से लो प्रेशर साइड में कोई चीज़ जाती है इस तरह की, तो वो आपकी ठंडी होना शुरू हो जाती है। तो कभी आपने देखा भी होगा कि आपके पेंट के कैन है, जब आप उनको ऐसे ऐसे करके उसके बाद में स्प्रे करते हैं तो वो थोड़ा सा ठंडा होना शुरू हो जाता है। सेम आपका थ्रोटल बॉडी क्लीनर हो गया, ऐसी बहुत सारी चीजें जो भी ऐसे इस टाइप के स्प्रे कैन आते हैं उनमें जो भी आपके एरोसोल स्प्रे कैन रहते हैं। अब एक्सपेंशन वाल्व के बाद में यहां से जब गैस गुजर गई जिस टाइम पे, यहां से अंदर घुस गई, घुसने के बाद में यहां से निकलेगी, उसके बीच में आती है ये कूलिंग कॉइल, या फिर आप इसको बोल लीजिए इवेपोरेटर। इसका मेजर काम ये होता है कि जब लिक्विड से गैस हल्की हल्की मिस्ट तो बनना शुरू हो ही गई है, जब मिस्ट बनी है, मिस्ट बनने के बाद में जब आपका जो रेफ्रिजरेंट है वो जिस टाइम पे इसके अंदर में ऐसे ऐसे घूमेगा, पीछे में आपकी लग रखी है ब्लोअर मोटर। अब ब्लोअर मोटर क्या करेगी, इसको जब जिस टाइम पे खींच लेगी, इसकी सारी जो ठंडक है उसको खींचेगी और जो गाड़ी की गर्म हवा है वो इसको जो इवेपोरेट करेगी गैस को, मतलब फिर से गैस बनना शुरू हो जाएगी और यहाँ से निकल के फिर compressor में चली जाएगी। ये आपका एक साइकिल कंप्लीट हो गया टोटल। इसके बीच में जो पाइपें लगी रहती हैं उन पाइपों का बड़ा खास महत्व होता है। वो जो पाइपें होती हैं मैं आपको बता देता हूँ, मेजर दो पाइपें होती हैं। एक जो ये पाइप है, आप देखेंगे जो मैंने अभी पाइप पकड़ रखी है, ये है आपकी लो प्रेशर की पाइप। अब इसको पहचानते कैसे हैं कि कौन सी लो प्रेशर की है, कौन सी हाई प्रेशर की है। लो प्रेशर हाई प्रेशर में पहले ही बता दूं कि लो प्रेशर जो होता है आपके compressor से लेके कूलिंग कॉइल तक, कूलिंग कॉइल से compressor तक जो भी पाइप आएगी वो आपकी लो प्रेशर की होगी, भले वो कहीं पे भी लगी हो। और उसके पहचानने का सबसे बढ़िया तरीका ये है कि वो जो सबसे मोटी पाइप होगी, जो सबसे मोटी पाइप होगी वो आपके लो प्रेशर की पाइप होगी। और जो आपके हाई प्रेशर की पाइप है, जो आपके हाई प्रेशर की पाइप है वो आपका रिसीवर ड्रायर से लेके और आपके यहाँ तक एक्सपेंशन वाल्व तक लगी होगी, वो आपकी हाई प्रेशर की पाइप होगी। और हाई प्रेशर की पाइप की पहचान यही है, वो सबसे पतली पाइप होगी। देखो टोटल तीन पाइपें हैं, अभी दो है मेरे पास, मैं तीसरी दिखा देता हूं आपको। ये तीसरी पाइप आ गई। तो इन तीनों की आप मोटाई इस टाइम पे देखेंगे, मतलब थोड़ी मतलब जो इसका विड्थ वगैरह है वो देखेंगे, सरकमफ्रेंस, तो सबसे मोटी जो है वो ये वाली है, सबसे पतली ये वाली है, और जो ये बच गई ये पाइप लगती है आपकी यहाँ पे आके, एक compressor से निकलेगी और आपके condenser तक जाएगी। और ये वाली जो पाइप है आपकी, जो लो प्रेशर वाली पाइप है, वो आपकी लगती है यहाँ पे, मतलब आपका एक्सपेंशन वाल्व से निकलेगी और साथ में compressor तक जाएगी। तो ये तो हमारे को पार्ट्स का पता चल गया कि इतने सारे पार्ट्स होते हैं हमारे एसी सिस्टम में। अब हमारे को जानना है कि ये वर्क कैसे करता है और कौन सा पार्ट में कहाँ पे गैस होती है, कहाँ पे लिक्विड होता है, ये मैं आपको बताता हूँ अभी। तो हमारा जो सर्कल है गैस का, वो सर्कल जो शुरू होता है वो यहाँ से होता है। मैं रेड पेन का इसलिए यूज कर रहा हूं, ये इस टाइम पे compressor आपका काम कर रहा है, ये जो है वो दौड़ रहा है, और दौड़ने के बाद में मतलब इसको कंप्रेस कर रहा है आपकी फेरॉन गैस को, और उसके बाद में ये रेड एरो मार्क का इसलिए यूज कर रहा हूं ताकि आपको थोड़ा सा अंडरस्टैंडिंग में मतलब ईजीनेस हो। ये रेड का मतलब यही है कि इस टाइम पे गैस जो है वो high pressure and high temperature पे है, बहुत सारे बहुत ज्यादा प्रेशर पे है ये गैस और बहुत ज्यादा इसका टेम्परेचर है, टेम्परेचर भी इसका हाई है इस वक्त। अब ये चली जाएगी आपके condenser में। अब condenser में क्या होता है, यहाँ पे फिन्स लगे रहते हैं, ये छोटे छोटे फिन्स लगे रखे हैं condenser में। अब condenser में जो फिन्स लग रखे हैं, जब आपका जिस टाइम पे condenser फैन या फिर रेडिएटर फैन या फिर बाहर की हवा जिस टाइम पे इसके थ्रू होके फ्लो करेगी, तो आपका जो रेफ्रिजरेंट है जो यहाँ से फ्लो कर रहा है जिस टाइम पे, उसको ये ठंडा करना शुरू कर देगी। और अभी तक ये जो था, अभी तक आपका गैसियस फॉर्म में था, अब ये क्या करेगा, अब आपका गैसियस फॉर्म में से ये लिक्विड फॉर्म में आना शुरू कर देगा।
ये लिक्विड बनना यहाँ पे शुरू हो चुका है। अब कुछ लोगों के मन में वहम ये है कि जो गैस से लिक्विड बनाता है वो रिसीवर ड्रायर बनाता है। साहब सरासर गलत है, रिसीवर ड्रायर कुछ नहीं करता, बनाता बनाता कुछ नहीं है, उसका काम सिर्फ इतना ही है स्टोर करना, वो टैंक है, एक फिल्टर है। जो गैस से लिक्विड बनने का प्रोसेस है वो आपका condenser में ही शुरू हो जाता है और यहीं पे आपकी जो गैस है वो लिक्विड बनना शुरू हो जाती है। तो यहाँ से आपका जो गैस है वो लिक्विड में फॉर्म होना शुरू हो चुकी है और लिक्विड में फॉर्म होने के बाद में आपकी पहुंचेगी रिसीवर ड्रायर तक। अब यहाँ पे एक चीज मैं आपको बताता हूं। अब टेम्परेचर का डिफरेंस आप देखिएगा कि टेम्परेचर का डिफरेंस हम कैसे देखेंगे। इस जगह में जब यहां से compressor से आपकी गैस condenser में जा रही है तब मान लेते हैं कि उसका टेम्परेचर है 70 डिग्री सेंटीग्रेड। मान लेते हैं कि 70 डिग्री सेंटीग्रेड पे ये गैस सिस्टम टाइम यहां तक पहुंच रही है। अब जो एम्बियंट एयर है, मतलब बाहर की जो हवा है वो हो गई, उसको ठंडा करेगी और साथ में जो है उसको लिक्विड भी बनाएगी, गैस को लिक्विड भी, मतलब जैसे ठंडा होना शुरू हो जाएगा वो गैस से लिक्विड फॉर्म में चेंज होना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पे टेम्परेचर डिफरेंस भी आ जाएगा और टेम्परेचर डिफरेंस हम मान लेते हैं 60 टू 50, 60 टू 50 डिग्री सेंटीग्रेड इसका टेम्परेचर हो जाएगा, मतलब 70 से 60 डिग्री तक पहुंच जाएगी ये गैस यहाँ तक आते आते ही। उसके बाद में ये ट्रैवल करना शुरू कर देगी गैस, इस तरह से लिक्विड फॉर्म होना शुरू हो गया, यहाँ से घूमेगा आपके condenser में से, condenser में से घूमने के बाद में आपका चला जाएगा रिसीवर ड्रायर तक। अब जो रिसीवर ड्रायर है, रिसीवर ड्रायर में भी दो आउटलेट लग रखे हैं, एक इनलेट है एक आउटलेट है। तो जो इनलेट है वहां से तो ये गैस घुसी, अब आउटलेट में से जब निकलेगी जिस टाइम पे, अब ये आउटलेट है, यहां से जाके जिस टाइम पे यहां से निकलेगी रिसीवर ड्रायर में से निकलेगी, तो जितना भी लिक्विड है वही निकलेगा। अगर हल्के फुल्की भी गैस होगी वो यहीं पे ट्रैप होके रह जाएगी, साथ में मॉइस्चर भी यहीं ट्रैप हो जाएगा, सब चीज़ें यहीं ट्रैप हो जाएंगी। अब आपका ये पहुंचेगा आपके एक्सपेंशन वाल्व तक। यहां से निकलने के बाद में ये आपका एक्सपेंशन वाल्व में यहाँ पे पहुंच चुका है, इस वाले होल में, छोटे वाले होल में। तो यहाँ से बहुत तगड़ी स्प्रे निकलेगी, जैसे हम वो स्प्रे can use करते हैं वैसी स्प्रे निकलेगी और एक्सपेंशन वाल्व में से यहाँ पे इसका टेम्परेचर चेंज होना शुरू हो जाएगा। तो जिस टाइम पे यहाँ पे ये मिस्ट निकलेगा तो उस टाइम पे आपका जो लिक्विड है वो मिस्ट में फॉर्म हो जाएगा। याद रखिएगा अभी भी ये पूरी तरह गैस नहीं बनी है, अभी ये मिस्ट बना है, आधी गैस है आधा आपका लिक्विड है, और ये इसमें घूमना शुरू हो चुका है। मतलब लिक्विड जो था वो आपका पूरा अभी तक गैस नहीं बना है। जब ये एक्सपेंशन वाल्व से जब भी निकलेगा, इसका मतलब ये नहीं है एक्सपेंशन वाल्व के निकलने के बाद में आपका पूरा वो गैस बन जाएगा। लिक्विड जो आपका यहाँ तक लिक्विड था वो अभी गैस बनना शुरू हुआ है, मतलब एक मिस्ट टाइप बनी है, एक स्प्रे टाइप बनी है, उसमें स्प्रिंकल टाइप के हैं, मतलब हल्की सी गैस है, हल्का सा आपका लिक्विड भी है अभी। तो वो घूमना शुरू कर देगा आपका कूलिंग कॉइल के बीच में। अब कूलिंग कॉइल के बीच में जब घूमना शुरू करेगा उस टाइम पे यहाँ पे भी आपका पीछे में ब्लोअर मोटर लग रखी है। अब ब्लोअर मोटर भी जस्ट एक किस्म सा ये समझ लीजिए कि condenser फैन की तरह काम कर रही है।
अब जो ब्लोअर मोटर है, ब्लोअर मोटर जिस टाइम पे घूमेगी तो ये जो आपका मिस्ट था, ये मिस्ट आपका अभी भी गैस में बनना शुरू कर देगा दोबारा से, और गैस में कन्वर्ट होने के बाद में आपका चले जाएगा एक्सपेंशन वाल्व के दूसरे होल में, और यहाँ से निकल के ये पहुँच जाएगा आपके compressor तक। फिर आपका दोबारा से पूरा साइकिल जो है वो शुरू हो जाएगा। ये तो एक कंप्लीट साइकिल शुरू हो गया। अब टेम्परेचर डिफरेंस मैं आपको बता रहा था, टेम्परेचर डिफरेंस जो है वो यहाँ पे है 70 डिग्री इस टाइम पे, जब तक ये रेड है। जिस टाइम पे गैस से लिक्विड बनी उस टाइम पे टेम्परेचर आ गया 60 से 50 के करीब में। यहाँ तक टेम्परेचर सेम है, एक्सपेंशन वाल्व तक पहुँचने तक टेम्परेचर लगभग 60 से 50 डिग्री ही है। जिस टाइम पे ये होल से निकलेगा, यहाँ से ये निकलेगा, उस टाइम पे ड्रास्टिक चेंज आएगा, बहुत खतरनाक चेंज आएगा टेम्परेचर में, और वो टेम्परेचर आपका लगभग लगभग पहुँच जाता है zero to five degree centigrade के बीच में, राइट। जीरो से लेके पाँच डिग्री सेंटीग्रेड के बीच में ये घूमना शुरू हो जाता है। और जिस टाइम पे ये निकलेगा यहाँ से, ये फिर जो आपकी टेम्परेचर डिफरेंस है वो लगभग 10 डिग्री या फिर 20 डिग्री के करीब में आना शुरू हो जाता है। तो ये टेम्परेचर डिफरेंस है। अब ठंडा कौन कर रहा है? एक्चुअल में आप समझिएगा कि पूरे सिस्टम को ठंडा कौन कर रहा है। सबसे जबरदस्त चीज कौन सी है, वो है आपकी एक्सपेंशन वाल्व। अगर इसके जो होल हैं, एक्सपेंशन वाल्व के जो आपकी कूलिंग कॉइल लग रखी है, इसके होल से आप छेड़छाड़ करते हैं तब आपको हो सकता है यहाँ पे आइस भी जम जाए, कूलिंग कॉइल में आइस जम जाए, या फिर आपकी ये ठंडी भी ना करे। इसका जो एडजस्टमेंट है ना वो हो जाती है यहाँ से, एक स्पेशल टाइप का मतलब एलन की टाइप की आती है, इसको घुमाया जा सकता है और इसके अंदर में स्प्रिंग जैसा लगा रहता है, तो उसका जो होल है उसको बड़ा और छोटा किया जा सकता है। अगर इसके साथ में छेड़छाड़ हुई तो आपका जो है वो कूलिंग में बहुत ड्रास्टिक इफेक्ट पड़ेगा। अब मान लो ये खराब हो गया, आपका एक्सपेंशन वाल्व खराब हो गया, तब भी आपकी कूलिंग में प्रॉब्लम आएगी। पर इसका मतलब ये नहीं है कि खाली ये ही आपकी कूलिंग कर रहा है, या तो कूलिंग कॉइल या फिर एक्सपेंशन वाल्व ही आपकी कूलिंग कर रहा है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। इन जितने भी कंपोनेंट्स हैं, जितने भी कंपोनेंट्स हैं, अगर इनमें से कोई सा भी अगर सही से काम नहीं करता है तब आपकी कूलिंग में इफेक्ट आना ही आना है। compressor हो गया, चाहे अगर मान लो ये सही से कंप्रेस नहीं कर पा रहा है, गैस का प्रेशर नहीं बन पा रहा है सही से, तब भी दिक्कत है। क्योंकि भाई एक्सपेंशन वाल्व अगर सही भी है आपका और गैस में उतना प्रेशर ही नहीं है तो फायदा क्या होगा, फुस हो जाएगा ना। मान लो जैसे स्प्रे कैन है आपका, स्प्रे कैन में अभी कभी-कभी देखते होंगे अंदर में जब प्रेशर ही नहीं रहेगा, स्प्रे कैन में मान लो कि प्रेशर ही नहीं है, इसके अंदर में जो भी गैस भरी गई थी प्रेशर के लिए वो है ही नहीं, बट इसमें मसाला है। मान लो कि ये स्प्रे कैन आपका, इसमें मसाला है, इसमें पेंट है, बट अंदर में गैस नहीं है, तो उस बटन को जितना मर्जी आप दबाते रहो वो गैस जो है, वो पेंट जो है वो बाहर निकलेगा ही नहीं। तो सेम इस केस में होता है, अगर आपका compressor ही सही नहीं है और वो कंप्रेस नहीं कर पा रहा है तो एक्सपेंशन वाल्व चाहे आपका जितना मर्जी अच्छा हो, ये कुछ कर ही नहीं पाएगा।
इन पार्ट्स में से कौन सा पार्ट खराब होता है तो क्या इफ़ेक्ट पड़ता है। मान लो कि आपकी कूलिंग कॉइल खराब हो गई, मान लो आपका एक्सपेंशन वाल्व खराब हो गया, मान लो आपका compressor खराब हो गया, मान लो आपका condenser खराब हो गया, या फिर रिसीवर ड्रायर खराब हो गया। इन सारे पार्ट्स की जानकारी आपको मैं आने वाली अभी वीडियोस में देता रहूंगा कि कौन से पार्ट को कैसे पहचानना है कि कौन सा खराब है, कौन सा सही है। और ये आप घर पे ही कर सकते हैं, बहुत इजीली आप इस चीज़ को समझ जाएंगे। क्योंकि इसमें भी मैं बता दूं, एक थर्मिस्टर भी लगा रहता है यहाँ पे, आप देख रहे होंगे, टेम्परेचर स्विच भी कुछ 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 लोग बोल देते हैं, इसका क्या काम होता है। उसके बाद में आप एक पाइप में देखेंगे, जिस टाइम पे आप जो हाई प्रेशर की पाइप होती है उसमें एक स्विच जैसा लगा रहता है, इसको प्रेशर स्विच भी बोलते हैं, इसका क्या काम होता है, ये सब चीज़ें डिस्कस करेंगे आने वाली वीडियोज़ में। तो आशा करता हूँ ये छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।